के साथ करते हैं। शाम 5 बजे uddhav thackeray ने बड़ी बैठक बुलाई है। बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे हैं, अब से थोड़ी देर बाद शाम 5 बजे uddhav thackeray ने बड़ी बैठक बुलाई है। कैबिनेट की बैठक में कल होने वाले floor test पर मंथन होगा। बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे हैं, shiv sena ने भी तैयारियां तेज कर दी हैं और uddhav thackeray ने बैठक बुलाई है। शाम 5 बजे uddhav thackeray ने बैठक बुलाई। इस बैठक में कल floor test में क्या कुछ होगा इस पर मंथन होगा। हालांकि सबकी नजरें अभी उससे पहले supreme court पर टिकी हुई हैं, क्योंकि supreme court में शाम 5 बजे इस पूरे मामले पर सुनवाई होगी। इसकी उम्मीद कम है कि floor test पर रोक लगेगी, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि आमतौर पर ऐसे फैसलों में supreme court रोक नहीं लगाता floor test को लेकर खासतौर पर। लेकिन अब देखना होगा कि क्या कुछ होता है। एक और बड़ी खबर इस बीच आ रही है, आपको बता दें, फडणवीस के घर पर बीजेपी कोर कमेटी की बैठक जारी है। कल होने वाले floor test पर बीजेपी का मंथन चल रहा है। बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे हैं, floor test पर बीजेपी का मंथन इस वक्त चल रहा है। आशीष शेलार, चंद्रकांत पाटिल समेत कई बड़े नेता इस वक्त मौजूद हैं। बड़ी और अहम खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं। हितेन इस वक्त मेरे सहयोगी ज्यादा जानकारी के लिए फडणवीस के घर के बाहर से जुड़ गए हैं। हितेन, बैठक से जुड़ी क्या अपडेट है अभी?
हाँ देखिए, बीजेपी पूरी तरह से जो है अपनी प्रिपरेशन करती नजर आ रही है। देखिए अंजित, मैं आपको तस्वीर दिखाऊं, यही सागर बंगलो devendra fadnavis का। तो यहाँ पर फिलहाल अंदर सभी सीनियर विधायक और कोर कमेटी के जितने भी मेंबर्स हैं बीजेपी के, वो तमाम नेता मौजूद है। वो कल होने वाले floor test को लेकर मंथन कर रहे हैं और supreme court में शाम को सुनवाई में क्या होता है उस पर मंथन कर रहे हैं। सबसे अहम बात आपको बता दूं, शाम 5 बजे जो कैबिनेट की बैठक बुलाई गई है uddhav thackeray की, उसमें कुछ अहम हो सकता है। देखिए मैं आपको बता दूं, औरंगाबाद का नाम संभाजी नगर करने का फैसला वो कैबिनेट में ले सकते हैं, लेकिन उस दौरान विरोध जो है वो एनसीपी और कांग्रेस का देखने मिल सकता है। इसीलिए सुबह एमवीए की बैठक में shiv sena की तरफ से कोई भी नेता जो है वो पहुंचा नहीं था और माना जा रहा है कि एक दाव इस तरह से भी खेला जाएगा। ये कैबिनेट की बैठक थोड़ी लंबी चल सकती है क्योंकि supreme court के फैसले पर नजर रहेगी। supreme court से झटका लगता है तो uddhav thackeray जो है वो floor test में जाना नहीं चाहते। पहले दिन से उनका मूड जो है वो यही है कि वो floor test से बचना चाहते। पहली बार ठाकरे परिवार से कोई राजनीति में आया था तो वो अपना फजीहत जो है फ्लोर पर इस तरह से नहीं करवा सकते। इसीलिए supreme court में अगर झटका लगता है तो उसी कैबिनेट में वो एक औरंगाबाद का संभाजी नगर वाला मुद्दा उठाते हुए वो अपना इस्तीफे की पेशकश कर सकते हैं। यानी कि वो सीधे सीधे floor test से बचने के लिए वो एक आखिरी वो आखिरी दाव अपनी इज्जत बचाने के लिए वो इस तरीके से खेल सकते हैं कि देखिए, हमने तो हिंदुत्व के मुद्दे पे औरंगाबाद का नाम संभाजी नगर करने का फैसला लिया, लेकिन साथी दल ने साथ नहीं दिया तो हमने सरकार से अपना इस्तीफा दे दिया और हम हट गए। तो इस तरीके का दाव भी जो है uddhav thackeray खेल सकते हैं।
जी
सुबह से ही लगातार मैं आपको बता रहा था कि floor test को लेकर अगर supreme court झटका देता है तो uddhav thackeray आज रात में एक अहम फैसला ले सकते हैं। वो यही है, floor test से बचने के लिए, अपनी इज्जत बचाने के लिए वो सिर्फ इस्तीफे का मार्ग ही उनके पास अब बचा हुआ है।
जी बिल्कुल। अब हितेन, आपने एक बात बहुत महत्वपूर्ण कही कि यह बैठक लंबी चल सकती है क्योंकि सबकी नजर supreme court के उस फैसले पर। अगर supreme court ये भी कहता है floor test होगा तो यह बैठक और भी ज्यादा लंबी चल सकती है। लेकिन मैं गुवाहाटी का रुख कर रहा हूं, मेरे सहयोगी सचिन इस वक्त वहां पर मौजूद है। सचिन ने आपसे थोड़ी देर पहले ही बताया था कि अब मूवमेंट तब होगा जब supreme court से कोई फैसला आएगा। सचिन, बहुत ज्यादा वक्त नहीं है, 4 बजे का वक्त और 5 बजे supreme court में सुनवाई, उसके पहले क्या तस्वीर है वहां?
बिल्कुल बिल्कुल अंशित, हालांकि अभी तो हम आपको ये पीछे की तस्वीरें जो है वो दिखा रहे हैं। हालांकि थोड़ी बहुत मूवमेंट जो यहाँ पर हुई, लेकिन हमने आप देख पा रहे हैं ये बस जो है वो हालांकि आगे निकल रही, खाली बस है फिलहाल अभी तो आपको बता दें। लेकिन देखिए इंतजार इसी बात का हो रहा है कि आखिर 5 बजे जो है वो क्या फैसला आ सकता है। जी हाँ, 5 बजे जो फैसला आएगा उसके आधार पर ही अब आने वाले वक्त में शिंदे गुट के विधायक और शिंदे जो है वो तमाम बड़े फैसले ले सकते हैं। हालांकि अगर हम बात करें supreme court में क्या होने वाला, तो देखिए जैसे मध्य प्रदेश की बात कर लें या फिर कर्नाटक की बात कर लें, वैसी ही सेम सिचुएशन जो है इस वक्त महाराष्ट्र की सियासत को लेकर भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। और ऐसे केसेस में अगर हम बात करें तो कोर्ट भी हस्तक्षेप नहीं करता है और यहाँ पर floor test की बात जो है वो मान लेता है। हालांकि अब देखना यहाँ पर यह होगा कि आखिर आने वाले वक्त में किसके फेवर में फैसला जो है वो आ सकता है, क्योंकि देखिए हितेन भी हमारे जो सहयोगी वो लगातार इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि कभी भी uddhav जो है पिछले कुछ दिनों के घटनाक्रम में वो floor test से बच रहे हैं। लेकिन बड़ी बात यहाँ पर यह देखनी होगी कि आने वाले वक्त में क्या कोई ऐसा फैसला आ सकता है जिससे uddhav जो है वो यहाँ पर एक सेफ मूड में कहीं ना कहीं होते हुए दिखाई दे। लेकिन ऐसी उम्मीद जो है वो है नहीं, ऐसी उम्मीद लगाई जा नहीं रही है, क्योंकि हाँ ऐसे केसेस में अगर हम बात करें तो हमेशा से ही floor test की अनुमति मिली है और कल भी हो सकता है कि जो भी फैसला आए वो कहीं।
जी सचिन, एक बड़ी खबर आ रही महाराष्ट्र सियासत से जुड़ी हुई, वो भी दर्शकों को जानना चाहिए। बड़ी और अहम खबर यह है, महाराष्ट्र की सियासत से जुड़ी हुई, devendra fadnavis ने राज ठाकरे से फोन पर बात की है। बड़ी और अहम खबर यह है कि राज ठाकरे को फोन किया है devendra fadnavis ने। devendra fadnavis ने राज ठाकरे का समर्थन मांगा है। महाराष्ट्र में राज ठाकरे की पार्टी के पास एक विधायक है, लेकिन देखिए बीजेपी कैसे एक एक कदम आगे बढ़ रही है। एक विधायक है फिर भी सीधे तौर पर समर्थन मांगा है। हितेन मेरे सहयोगी जुड़ गए। हितेन उस वक्त भी थे जब राज ठाकरे का पूरा विवाद चल रहा था लाउड स्पीकर को लेकर के। हितेन उस वक्त भी थे जब हनुमान चालीसा की बात हो रही थी महाराष्ट्र में, और हितेन तब भी मुंबई में है जब अब महाराष्ट्र सियासत को लेकर के बात हो रही है। देखिए हितेन, बड़ी बात यह है कि एक विधायक हैं फिर भी समर्थन मांगा है ताकि कहीं कोई गलत कदम ना उठ जाए।
देखिए, एक अंजित आपको याद होगा एक एक वोट का भी मूल्य कितना है। आपको याद होगा कि किस तरीके से अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार सिर्फ एक वोट के लिए गिरी थी, इसीलिए devendra fadnavis जो है एक एक वोट का महत्व समझते हैं। यहाँ पर इस बंगले के अंदर वो इंडिपेंडेंट एमएलए भी मौजूद है जो अब तक shiv sena का साथ देते थे और बाकी इंडिपेंडेंटली असेंबली में अपनी बातें रखते थे। रवि राणा भी यहाँ मौजूद है, उसके अलावा अन्य कई इंडिपेंडेंट एमएलए भी मौजूद है। तो यानी सबको अपने पक्ष में वो कर रहे हैं कि एक वोट का भी खेल जो है वो पूरा का पूरा खेल जो है वो बिगाड़ सकती है। इसीलिए एक वोट का वो महत्व जानते हैं और सभी को वो एक करने की कोशिश में लगे हुए। और देखिए जिस तरीके से राज ठाकरे हिंदुत्व के मुद्दे पर आगे बढ़ते नजर आ रहे थे बीते दिनों, पिछले ही महीने की बात है, मई महीने की बात है ये अंजीत, कि किस तरीके से वो बाला साहब के स्वरूप में हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ते नजर आ रहे थे। ऐसे में devendra fadnavis ने सीधे तौर पर राज ठाकरे को फोन करके कहा कि हम भी हिंदुत्व के मुद्दे पर ही आगे बढ़ रहे हैं और eknath shinde जो बागी हुए हैं shiv sena से वो भी हिंदुत्व के मुद्दे की ही बात कर रहे हैं, तो क्या आप हमें समर्थन देंगे नहीं देंगे? आपका एक विधायक भले हो लेकिन वो एक विधायक इस सरकार के लिए 200 मतों के बराबर जो है भारी पड़ सकता है। ये ऐसे में राज ठाकरे ने सीधे तौर पर कहा कि हिंदुत्व के मुद्दे पर आप लोग आगे बढ़ रहे हैं तो हम आपके साथ हैं। यानी कि अब ठाकरे परिवार में सबसे पहले तो सेना वर्सेस सेना हुआ, अब ठाकरे वर्सेस ठाकरे भी देखने मिल रहा है। अब भाई ने भी जो है उनका साथ छोड़ दिया।
जी हितेन, बने रहिए। एक और बड़ी खबर आ गई है महाराष्ट्र की सियासी हलचल से जुड़ी हुई। महाराष्ट्र में सियासी हलचल के बीच बीजेपी की बैठक लगातार चल रही है और फडणवीस के घर पर बैठक हो रही है। हितेन लगातार अपडेट दे रहे हैं। मीटिंग के लिए फडणवीस के घर पहुंच रहे हैं नेता। मीटिंग में प्रदेश अध्यक्ष चंद्रकांत पाटिल भी शामिल हैं। देखिए हितेन, ये बात तो सही है कि आप uddhav thackeray के साथ साथ बीजेपी की भी नजर है इस supreme court के इस फैसले पर, लेकिन सवाल इस बात का है कि बीजेपी अपना काम कर रही है और एक एक विधायकों का समर्थन और रणनीति बना रही है। तो जैसा कि आप हितेन आप जिक्र कर रहे थे कि shiv sena की जो बैठक है, uddhav thackeray जो मुख्यमंत्री ने जो बैठक बुलाई है वो 5 बजे के बाद भी लंबी चल सकती है, तो क्या फडणवीस की बैठक भी बहुत लंबी चलने वाली है?
देखिए, कोर कमेटी की बैठक जो है वो लगभग लगभग खत्म होने की कगार पे आई है। जो कुछ सीनियर विधायक थे वो यहाँ से जो है एक एक करके जाते हुए भी दिखे। हालांकि अभी कोर समिति के जो मुख्य मेंबर है वही अंदर मौजूद है। अब वो तय कर रहे कि आखिरकार क्या करना चाहिए। देखिए, सुबह दिन में जो है चंद्रकांत पाटिल ने सबसे पहले सभी प्रवक्ता नेताओं की बैठक ली। एक पार्टी लाइन उन्हें दी गई कि अब आपको मीडिया में क्या बयान देना है, वो पार्टी लाइन उन्हें बताई गई। फिर उसके बाद सभी सीनियर विधायकों को इकट्ठा करके एक एक इंडिपेंडेंट विधायकों को अपने पक्ष में लेने की कोशिश की गई। अब वो अपनी रणनीति बना रहे हैं। अब यहाँ से 5 बजे के करीब वो भी जो है होटल ताज में जाएंगे, जहाँ पर उनके बीजेपी के सभी विधायकों को रखा जाना है। अब वो floor test नहीं होता तब तक बीजेपी के सभी विधायक जो है कुलाबा में होटल ताज प्रेसिडेंट में ही रुकेंगे। तो वहाँ पर फडणवीस समेत सभी ये मेंबर्स जो है बीजेपी के कोर कमेटी के वो वहाँ जाएंगे, क्योंकि नए विधायक भी बहुत बीजेपी के पास मौजूद है जो पहली बार floor test का सामना करेंगे। तो ऐसे में अगर वोट होता है, ध्वनि वोट नहीं, लेकिन अगर वोट होता है असेंबली में, तो उस वोट को किस तरीके से देना है, वो वोट क्रॉस वोट ना हो, तो उसकी पूरी टेस्ट जो है वो।
देना है और कैसे कैसे इस प्रक्रिया में शामिल होते हैं जब floor test होता है, तो इस पूरी बात को समझा जाएगा। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं हितेन, मैं आपके पास लौटूंगा, सचिन आपके पास भी लौट रहा हूं, लेकिन एक और बड़ी खबर आ रही है, हम floor test में शामिल होंगे, ये कह रहे हैं eknath shinde. हमारे पास 50 विधायक हैं, हम हर टेस्ट में पास होंगे, floor test की कोई चिंता की बात नहीं है, eknath shinde ने बयान दिया है। और eknath shinde ने उससे ज्यादा महत्वपूर्ण बात क्या कही? eknath shinde ने उससे ज्यादा महत्वपूर्ण बात यह कही कि 2/3 विधायक हमारे साथ हैं, यानी कि uddhav सरकार सिर्फ गिरेगी नहीं, अगर ऐसा हुआ तो पूरी तरीके से ये विवाद और आगे बढ़ेगा। पार्टी को लेकर भी क्या करें eknath shinde, सुनवाते हैं आप।
मुंबई में हम लोग कल पहुंचेंगे। कल हम लोग मुंबई में पहुंचेंगे। सभी विधायक हमारे मुंबई में पहुंचेंगे। जो भी आपको मालूम है, आपको पता है, हमारे पास 50 लोग हैं, 40 + 10, ये 50 लोग। और अभी देखिए आप, मतलब हम लोग मेजोरिटी में हैं, 2/3 से ज्यादा मेजोरिटी हमारे shiv sena गट के पास है, shiv sena गट के पास है। और इसलिए हमें कोई भी floor test की चिंता नहीं है। floor test भी होगी, जो भी प्रक्रिया होगी उसमें पूरी तरह हम लोग पास हो जाएंगे। हमें कोई भी रोक नहीं सकता है, क्योंकि डेमोक्रेसी में नंबर्स और मेजोरिटी को बहुत इम्पोर्टेंस होता है। इस देश में कॉन्स्टिट्यूशन और कानून और रूल्स, इसके आगे किसी को जा नहीं सकता है कोई भी।
और मेरे दो सहयोगी सचिन और हितेन लगातार बने हुए हैं और साथ ही मेरे सहयोगी अंजलि भी जुड़ गए इस वक्त न्यूज रूम से। अंजलि, बड़ी बात यह है कि 5 बजे पर सबकी नजरें हैं कि 5 बजे क्या होता है, किसके पक्ष में जाता है। अगर floor test हुआ तो जाहिर तौर पर uddhav के लिए मुश्किलें बढ़ेंगी और सिर्फ सरकार के स्तर पर नहीं बल्कि पार्टी के स्तर पर भी। ऐसे में अगर supreme court ये कहता है floor test होना चाहिए, जिसकी संभावना बहुत ज्यादा है, तो uddhav क्या फैसला ले सकते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए अंजित, 5 बजे पर सबकी निगाहें और ये माना जा रहा है कि जिस तरीके से supreme court में मामला पहुंचा है, हो सकता है कि floor test की मंजूरी दे दिया जाए। ऐसे में uddhav thackeray को तैयारी करके रखनी पड़ेगी। लेकिन जिस तरीके से गवर्नर साहब ने ये निर्देश दिया कि भाई 30 तारीख का वक्त है, आप बहुमत साबित करिए, उसको चुनौती दी गई है। हालांकि इसके पहले जब दो याचिकाएं लगाई गई थी शिंदे गुट के, उसमें इस बात का जिक्र नहीं किया, इस पर रोक नहीं लगाई गई थी कि floor test नहीं होगा, लेकिन ये उनको मौका दिया गया था, अगर आपको लगता है कि floor test को लेकर अगर आपको कोई आपत्ति है तो आप supreme court में आ सकते हैं, और इसी के बेस बनाकर वो supreme court में पहुंचे हैं। अब supreme court में देखना ये होगा कि आज माननीय supreme court इस पर क्या फैसला सुनाती है, लेकिन ऐसे मामलों में बहुत दखल देने का इतिहास नहीं रहा है अंजित, वो floor test को मंजूरी दे सकते हैं, ऐसी उम्मीद की जा रही है।
ठीक है, बने रहिए इंजीनियर, लौट रहे हैं आपके पास। एक बड़ी खबर आ रही है और अहम खबर यह है कि कल floor test में हिस्सा लेंगे eknath shinde. उन्होंने कहा है कि हम shiv sena के विधायक हैं, shiv sena के विधायक की हैसियत से हिस्सा लेंगे। floor test के बाद विधायक दल की बैठक होगी, एक भी कहा है eknath shinde ने। तो तैयारी देखिए पूरी हो गई है। सचिन मेरे सहयोगी इस वक्त ग्राउंड जीरो पर लगातार बने हुए हैं, उनके पास जाएंगे, उनसे पूछेंगे कि आखिर ग्राउंड जीरो पर क्या तैयारी है और कैसे eknath shinde वहां से निकलने की तैयारी है। लेकिन उससे पहले eknath shinde ने क्या दावा किया है और ये कैसे कहा कि विधायक दल की बैठक भी कल होगी, वो भी सुनवाते हैं आपको।
कल हम लोग मुंबई पहुंचेंगे floor test के लिए। गवर्नर ने हाउस कॉल किया है, कल मुंबई हम लोग पहुंचेंगे। floor test जो भी प्रक्रिया करनी है हम लोग कल वहां पर हमारे सभी विधायक जो है उनके साथ में मुंबई पहुंचाएंगे।
सर आप लोग एब्सटेन नहीं करेंगे ना सर वोटिंग को?
बिल्कुल नहीं, कल हम लोग मुंबई पहुंचेंगे और जो भी floor test है, जो भी वहां पर कानूनी प्रक्रिया जो करनी है निश्चित रूप से की जाएगी।
हाँ
इतना ही मैं इस वक्त आपको कहता हूं।
सर, floor test में किसको सपोर्ट करेंगे सर, किसका चीफ मिनिस्टर?
हम लोग shiv sena के विधायक हैं और shiv sena के विधायक के रूप में वहां हम लोग पहुंच जाएंगे।
हाँ अच्छा, devendra fadnavis ने कल जाके गवर्नर से मिला, devendra fadnavis जाके गवर्नर से मिला और उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है, उनका जो कहना है ऐसे वो फिर से चीफ मिनिस्टर के कुर्सी में बैठेंगे, क्या उनकी चीफ मिनिस्टरशिप को आप लोग सपोर्ट करेंगे?
देखिए,
साइलेंस प्लीज।
पहले जो है कल floor test है, ये पहले floor test होने दीजिए, उसके बाद आगे की जो भी रणनीति है, स्ट्रेटेजी है, आपको बताई जाएगी।
हाँ सर, किसको सपोर्ट करेंगे सर?
और इसके बाद में floor test के बाद हमारे विधायक दल की बैठक होगी और उस बैठक में पूरी तरह तय किया जाएगा आगे क्या करना है।
सर किसको? हाँ, सो फ्लोर टेस्ट में uddhav thackeray के खिलाफ वोटिंग होगी सर? floor test में
floor test
uddhav thackeray के खिलाफ वोटिंग होगी सर?
देखिए, कल आपको पता चलेगा कल, क्योंकि हम लोग बाला साहब ठाकरे जी के शिव सैनिक हैं और हम लोग shiv sena के हैसियत से वहां पर जाएंगे।
आप लोग uddhav thackeray के खिलाफ? हाँ
लेजिस्लेचर पार्टी shiv sena के हम सदस्य हैं और 2/3 मेजॉरिटी से ज्यादा हमारे पास है और निश्चित रूप से कल floor test होने के बाद आगे की जो स्ट्रेटेजी है, आप आगे का जो हमारा निर्णय है हमारे विधायक दल के बैठक में तय करने के बाद आपको बताया जाएगा।
सर, मर्जर।
मैं ग्राउंड जीरो का रुख कर रहा हूं, मेरे सहयोगी सचिन इस वक्त गुवाहाटी में मौजूद हैं। सचिन, कोई हलचल है क्या? क्योंकि 5 बजे के बाद संभवतः निकल सकते हैं विधायक यहां से गोवा के लिए और कल शायद मुंबई आएंगे, इस बात की चर्चा जोरों पर है। लेकिन 5 बजे अगर जैसे ही फैसला आएगा floor test का या जो भी होगा, उसके बाद निकलने की क्या तैयारी है?
बिल्कुल बिल्कुल अंजीत, देखिए हमने आपको जब मां कामाख्या मंदिर से जब जितने भी विधायक आए थे वापस, तो हमने आपको दिखाया था कि एक बस जो है वो सीधा अंदर गई थी और वो बस अभी तक बाहर नहीं आई है। यानी कि अगर हम बात करें तो इस वक्त शिंदे जो है वो वेट एंड वॉच की स्थिति में है कि आखिर शाम 5 बजे क्या होता है। क्योंकि देखिए मध्य प्रदेश की बात कर लें, कर्नाटक की बात कर लें, उस वक्त जब ऐसा माहौल बना था तो उस वक्त भी supreme court ने floor test की अनुमति दे दी थी। लेकिन यहां पर अगर हम बात करें तो सिचुएशन कुछ ऐसी है कि लोगों को अब समझ में ये आ रहा है कि कहीं ना कहीं पूरा जो फैसला होगा वो कहीं ना कहीं शिंदे और बीजेपी के पक्ष में ही होगा और इसीलिए तमाम फायदे जो हैं वो कहीं ना कहीं शिंदे को मिलते हुए दिखाई देंगे। लेकिन अब यहां पर यह बात है कि आखिर 5 बजे के इंतजार से पहले आखिर अंदर जो है वो क्या हो रहा है, अंदर हलचल कैसी है। तो अभी तक यही अनुमान लगाया जा रहा है कि जो बॉडी लैंग्वेज थी, जितने भी विधायक की यहां से गुजरे उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है उसके आधार पर यही कहा जा रहा है कि अभी वो विधायक और शिंदे जो है वो कॉन्फिडेंट है कि देखिए सरकार तो हमारी बननी है। लेकिन बड़ी बात यहां पर यह देखिए कि वो हमेशा इस बात का जिक्र कर रहे हैं कि हम shiv sena के विधायक हैं और आगे भी रहेंगे।
चले सचिन, लौट रहा हूं आपके पास, एक बड़ी खबर आ रही है, वो भी पहले बता दें दर्शकों को। floor test के लिए गोवा से मुंबई जाएंगे बागी विधायक। बड़ी और अहम खबर आपको बता रहे हैं, गुवाहाटी में विधायकों को लेने के लिए 2 बसें होटल पहुंचे। हितेन बताइए क्या अपडेट है मुंबई में, बताइए हितेन, बताइए।
देखिए, ये प्रवीण दरेकर यहाँ से जो है निकल रहे। ये बैठक कोर कमेटी की जो है यहाँ पर चल रही थी फडणवीस के आवास पर, वो अब खत्म हो चुकी है। एक के बाद एक तमाम बड़े नेता जो है वो यहाँ से निकल रहे, काफ़ी कॉन्फिडेंट नज़र आ रहे और सभी की गाड़ियाँ जो है वो एक ही तरफ रवाना हुई है, ताज प्रेसिडेंट की ओर ये सब के सब जो है रवाना हुए। ये प्रवीण दरेकर के ठीक पहले राम शिंदे को हमने देखा जो अभी हाल ही में MLC बने। हालांकि ये सभी नेता जो है करीब 4 घंटे से यहाँ पर बैठक चल रही थी, वो बैठक अब ख़त्म हुई है। कुछ विधायक इसमें से वरिष्ठ विधायक ऐसे हैं जो सुबह 11 बजे से ही फडणवीस के आवास पर मौजूद थे। तो आप देखिए फडणवीस किस तरीके से कल floor test की तैयारियां करते नजर आ रहे हैं। वो हर एक कदम अपना पुख्ता करके तय करके जो है वो आगे बढ़ते नजर आ रहे हैं कि अपना एक वोट भी जो है वो बेफिजूल नहीं होने देना चाहते, एक वोट भी वो रद्द होने नहीं देना चाहते।
हितेन, ऐसा भी लग रहा है कि इन्होंने कानूनी राय ले ली है और इस बात के लिए बाकायदा आश्वस्त हैं कि फैसला उनके पक्ष में आएगा और floor test रुकेगा नहीं, इसलिए शायद बैठक जल्दी खत्म हो गई और फिर रणनीति में आगे की लग गए।
इस तरीके की पूरी प्लानिंग के साथ devendra fadnavis जो है आगे बढ़े।
बिल्कुल, देखिए बैठक एकदम समय पे अंजित खत्म हुई है। हालांकि 5 बजे का वक्त था दूसरी बैठक का, तो अब सभी लोग जो है उसी तरफ बढ़ रहे कि वो दूसरी बैठक समय पर शुरू की जाए। लेकिन ये पूरी तरह से आश्वस्त नजर आ रहे कि supreme court से जो भी फैसला होगा वो इन्हीं के पक्ष में होगा, वो floor test के पक्ष में होगा, क्योंकि अनुमान उन्होंने देखा है कि पिछले सारे 5 केस अगर उठा के देख ले, चाहे कर्नाटक हो या मध्य प्रदेश हो, अन्य राज्यों की जो केसेस वहाँ पहुंचे थे उसमें supreme court ऐसे मामलों में अनुमान अधिकतर यही आदेश देता है कि अगर आपके पास बहुमत है तो आप फ्लोर पे साबित करिए, असेंबली पर ही वो साबित कर सकते हैं, वो आंकड़ा है असेंबली के अंदर ही साबित होता है।
बिल्कुल, ये बड़ी बात है। और हितेन, इसी पर और ज्यादा जानकारी के लिए मेरे साथ सुमित भी जुड़ गए हैं supreme court से, जो लगातार नजर बनाए हुए हैं। सुमित, बहुत ज्यादा वक्त नहीं बचा है, 4:15 लगभग होने जा रहा है, 4:14 का वक्त, और 5 बजे इस पर सुनवाई। क्या माना जाए, कितने बजे तक क्लियर हो जाएगा ये सब कुछ?
हाँ देखिए अंजीत, अमूमन ऐसे मामलों में सभी पक्षों को supreme court सुनता है, क्योंकि तीन पक्ष यहाँ supreme court में फिलहाल मौजूद है। पहला जो याचिकाकर्ता सुनील प्रभु हैं जो कि shiv sena के चीफ व्हिप हैं, और दूसरा जो पक्ष है वो गवर्नर हैं, इस मामले में सॉलिसिटर जनरल गवर्नर की ओर से पेश होंगे, और जो तीसरा पक्ष है वो शिंदे खेमा है। तो तीनों पक्षों को सुनने के बाद ही supreme court इस मामले में अंतरिम आदेश आज देगा, क्योंकि 2-3 घंटे आप मानकर चलिए कि 2-3 घंटे आज supreme court सुनवाई इस मामले को लेकर करेगा, क्योंकि तमाम मामलों की सुनवाई करने के बाद आखिरी में 5 बजे supreme court ने इस पूरे मामले को लगाया है। तो अब से थोड़ी देर में supreme court इस पूरे मामले को लेकर सुनवाई शुरू करेगा। मैं आपको बता दूं कि जो सुनील प्रभु ने जो याचिका लगाई है उसमें कई अहम बातें कही हैं। दो अगर पॉइंट अगर आपको मैं उस याचिका के बारे में आपको बताऊं तो जिसमें सीधे तौर पर कहा गया है कि डिस्क्वालिफिकेशन का जो मसला है वो supreme court में पेंडिंग है। 11 जुलाई को अगली सुनवाई है। जब तक इस मसले पर supreme court सुनवाई नहीं कर लेता है तब तक floor test का कोई मतलब नहीं है, floor test नहीं हो सकता है। और दूसरा अहम बातें जो है वो ये कही गई है कि राज्यपाल ने कहीं ना कहीं असंवैधानिक आदेश पारित कर दिया है floor test को लेकर, क्योंकि जब तक floor test को लेकर जब तक मंत्री परिषद और मुख्यमंत्री के सलाह मशवरा नहीं होता तब तक आप floor test का आदेश गवर्नर पारित नहीं कर सकते हैं। इन तमाम बिंदुओं को supreme court में उठाया गया है। हालांकि अगर कई पहलुओं की बात की जाए, कई पुराने फैसले supreme court के फैसले की बात की जाए तो supreme court floor test के हक में रहा है, क्योंकि अगर हाल ही में 2018 के कर्नाटक के फैसले की अगर हम बात करें तो येदियुरप्पा को राज्यपाल ने 15 दिनों की मोहलत दी थी, जिसके खिलाफ कांग्रेस supreme court पहुंची थी और कांग्रेस ने यह आरोप लगाया था कि 15 दिनों की जो मोहलत है उसमें विधायकों की खरीद फरोख्त बीजेपी कर सकती है। और supreme court ने फिर आधी रात को सुनवाई करने के बाद supreme court ने आदेश दिया कि 24 घंटे में floor test होना चाहिए और 24 घंटे में floor test का supreme court ने आदेश दिया है। तो यहाँ 24 घंटे का भी कम का समय बचा हुआ है।
ऐसे में floor test पर रोक लगाने का जहां तक मसला है, बीजेपी भी सवाल यहां उठा सकती है, गवर्नर भी यहां सवाल उठा सकते हैं।
जी बिल्कुल, ये बहुत बड़ी बात सुमित आप कह रहे हैं, देखना होगा कि क्या होता है।
इस बीच जो सत्ताधारी पार्टी है।
लेकिन ज्यादातर सुमित हमारे सहयोगी ये कह रहे हैं कि संभावना इस बात की ज्यादा है कि floor test होगा कल, जो कि राज्यपाल ने आदेश दिया उस पर रोक नहीं लगेगी। supreme court इस पक्ष में आमतौर पर पिछले फैसलों में हमने देखा गया। एक और बड़ी खबर आ रही है, floor test के लिए गोवा से मुंबई कल जाएंगे जो बागी विधायक हैं। गुवाहाटी में विधायकों को लेने के लिए 2 बसें होटल पहुंची हैं। कल विधानसभा में uddhav सरकार का शक्ति परीक्षण है और 3 विमान से गोवा जाएंगे बागी विधायक। गोवा में होटल के 71 कमरे बुक कर दिए गए हैं। गोवा में ताज कन्वेंशन होटल को बुक किया गया है। सचिन मेरे सहयोगी इस वक्त मौजूद है। सचिन, सबका बैग पैक हो गया है?
बिल्कुल अंजीत, बड़ा ही अच्छा सवाल जो है वो आपने किया है। और देखिए खबर ये भी सामने आई कि देखिए लगेजेस जो हैं वो पहले से ऑलरेडी पैक्ड हैं, लेकिन देखिए शुरुआत से हम इस बात का जिक्र कर रहे हैं ना कि 5 बजे का वक्त जो है वो हो रहा है और 5 बजे का समय जो है वो कहीं ना कहीं शिंदे गुट के लिए बहुत अहम माना जा रहा है। हालांकि अमूमन अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर भी ये कहा जा रहा है कि जो फैसला होगा वो नॉर्मली इनके फेवर में ही होगा, क्योंकि ऐसे केसेस में कभी भी supreme court जो है वो हस्तक्षेप नहीं करता है और floor test की अनुमति यहाँ पर देता है, क्योंकि यही मानना है कि अगर आपके पास बहुमत है, अगर आपके पास संख्या है तो आप आइए और सरकार बनाने का दावा कीजिए और सरकार जो है वो बनाइए। लेकिन अगर हम अभी बात करें तो देखिए महाराष्ट्र में भी तमाम हलचल जो है वो बहुत तेज है। सुमित भी तमाम क्या कानूनी कार्रवाई जो है वो हो सकती है इसके बारे में उन्होंने बताया।
बिल्कुल, अब सचिन और सुमित यही कह रहे हैं कि 2018 के फैसले का एक हवाला दे रहे थे सुमित।
हितेन भी लगातार तमाम बातें जो है वो बता रहे हैं। लेकिन जी
उन्होंने कहा कि देखिए 2018 में भी ऐसा हुआ था, लेकिन उसके बावजूद भी floor test को लेकर के कोई रोक नहीं लगी थी। अंजलि, मुझे एक बात बताइए कि आप गुवाहाटी से गोवा क्यों जा रहे हैं, मुंबई क्यों नहीं? इसके पीछे वजह है कि वहां से करीब है गोवा से, मुंबई सुबह जल्दी आ सकते हैं, या कोई और वजह है?
देखिए, एक बड़ी वजह यह है अंजित कि वहाँ पे मौसम बहुत खराब चल रहा है, बारिश खूब हो रही है, बाढ़ है, तो ऐसे में ये विधायक रिस्क नहीं लेना चाहते कि भाई अगर मान लो कल वो निकलते हैं, कहीं बारिश हो गई, मौसम खराब हो गया, फ्लाइट उनकी नहीं निकल पाई तो दिक्कत हो जाएगी। इसलिए विकल्प के तौर पर आज ही वो गोवा पहुंचेंगे, वहां से करीब होगा मुंबई और फिर वहां पर जाके वो floor test में हिस्सा ले सकेंगे। पहली रणनीति उनकी यही है अंजित।
ठीक है, मैं लौट रहा हूं आपके पास। एक बड़ी खबर आ गई, वो भी बता देते हैं। कल बागी विधायक मुंबई एयरपोर्ट पहुंचेंगे। मुंबई एयरपोर्ट में सीआरपीएफ की तैनाती होगी, सूत्रों से जानकारी है। बागी विधायकों के लिए सीआरपीएफ की सुरक्षा होगी। बागी विधायक विधान भवन सीधे जाएंगे, सुरक्षा के साथ विधायकों को ले जाया जाएगा। हितेन सहयोगी मेरे ग्राउंड जीरो पर है इस वक्त। हितेन, सीआरपीएफ की सुरक्षा में इन सभी विधायकों को ले जाएगा। सुरक्षा तो कड़ी होगी, लेकिन सुरक्षा इनकी कितनी चुनौतीपूर्ण है, क्योंकि धमकियां बहुत दी गई हैं इन सबको।
बिल्कुल, देखिए अंदाजा यही है अंजीत के जब वो विधायक मुंबई पहुंचेंगे सारे तो शिवसैनिक बड़ी संख्या में सड़कों पर उतर सकते हैं। देखिए इसीलिए मुंबई पुलिस कमिश्नर ने कल ही तैयारी अपनी पूरी कर ली थी। कल दोनों पक्ष से जो है मुंबई पुलिस कमिश्नर संजय पांडे खुद मिले थे, करीब एक एक घंटा तक बैठक की थी।
बीजेपी के डेलीगेशन से भी मुलाकात हुई थी, shiv sena के डेलीगेशन से भी मुलाकात हुई थी और दोनों को समझाने की कोशिश की थी कि जब भी floor test हो कम से कम सड़क पर किसी प्रकार का हिंसा देखने ना मिले, उस तरीके की तैयारी आप रखिएगा, आप सड़क पर हंगामा मत करिएगा, क्योंकि supreme court ने भी डीजीपी को आदेश दिए और गवर्नर ने भी डीजीपी और मुंबई पुलिस कमिश्नर को आदेश दिए कि कानून व्यवस्था बनाए रखना वो आपकी जिम्मेदारी है और इनको सुरक्षित रखना आपकी जिम्मेवारी है। ऐसे में उनको सुरक्षित रखने के लिए संजय पांडे कल खुद मैदान में उतरे थे, लेकिन सीआरपीएफ के घेरे के साथ साथ मैं आपको बता दूं बड़ी संख्या में, हजारों लाखों की संख्या में मुंबई में बीजेपी के कार्यकर्ता भी सड़कों पर होंगे, सबको एयरपोर्ट पर जाने के।
बिल्कुल बिल्कुल, हितेन आपके पास गए, सुमित हमारे साथ बने हुए। सुमित, इसके पहले जब supreme कोर्ट में मामला पहुंचा हुआ था तो उस वक्त शिंदे गुट को बड़ी थोड़ा सा सफलता हाथ लगी थी, उनके पक्ष में थोड़ा सा फेवर में मामला गया था। तो आज जो 5 बजे सुनवाई होनी है उसमें भी शिंदे गुट ये मान के चल रहा है कि उनको उम्मीद है supreme court से कि जो भी फैसला आएगा थोड़ा उनके फेवर में ही रहेगा।
जी बिल्कुल, देखिए अगर पूर्व के फैसले की बात की जाए supreme court के, तो supreme court ने साफ कहा है कि दूध का दूध और पानी का पानी floor test से ही हो सकता है। ये supreme court का ही मानना है, क्योंकि supreme court ने जो मियाद है, राज्यपाल अगर समय भी देते हैं तो उस मियाद को supreme court ने घटाया है, क्योंकि कर्नाटक के मामले में 2 हफ्ते का समय राज्यपाल ने दिया था, उसको 24 घंटे supreme court ने कह दिया, क्योंकि supreme court ही मानता है कि अगर ज़्यादा समय होगा तो विधायकों की खरीद फरोख्त हो सकती है, हॉर्स ट्रेडिंग हो सकता है। इस लिहाज से supreme court ने 24 घंटे के अंदर floor test कराने का आदेश दिया था, लेकिन यहाँ floor test के खिलाफ अर्जी है, तो ऐसे में अमूमन कम चांसेस हैं कि supreme court एक तरह से फेवर में फैसला दे, खासकर shiv sena गुट को।
जी
लेकिन सबसे अहम बात यहाँ है कि आज जब supreme court में मेंशनिंग हो रही थी 10:30 बजे एम सिंघवी, जो अभिषेक मनु सिंघवी ने ये मांग की कि जल्द सुनवाई होनी चाहिए, शिंदे गुट ने इसका अपोज किया। शिंदे गुट ने कहा कि floor test हो जाने दीजिए, इस पर जल्द सुनवाई की क्या जरूरत है।
लेकिन सुमित, यहाँ पे राज्यपाल के अधिकार को चुनौती दी गई है, जबकि राज्यपाल स्वतंत्र हैं floor test कराने की मांग आदेश देने के लिए, यहाँ पे राज्यपाल के फैसले को चुनौती दी गई है।
लेकिन supreme court ने कहा जी बिल्कुल, देखिए अरुणाचल प्रदेश के मामले में supreme court ने अपने फैसले में साफ कर दिया था, खासकर संविधान पीठ ने कहा था कि राज्यपाल floor test का आदेश देने के लिए स्वतंत्र है, लेकिन वो मनमाना तरीके से नहीं कर सकते हैं।
ठीक है सुमित, आप नजर बना के रखिएगा।
हालांकि फ्लोर टेस्ट का ऑर्डर देने का जो आदेश है।
हितेन आप भी नजर बना के रखिएगा, सचिन आप भी नजर बना के रखिएगा। आप सबके पास अपडेट के लिए लौटेंगे, छोटा सा ब्रेक ले रहे हैं, आप देखते रहिए Zee Hindustan.